हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi के इस कार्यक्रम में। मेरा नाम है Atul Jain और आप सभी जानते हैं कि आज के दिन की जो प्रमुख खबरें होती हैं वो लेकर मैं आपके सामने उपस्थित होता हूं। तो आज जो है एक बहुत बड़ी खबर आई है। खबर वास्तविकता में कल देर रात आई और आ, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में समझना और जानना आपके लिए आवश्यक है। और यह समाचार है operation ajay को लेकर। तो यह operation ajay क्या है यह मैं आपको अभी बताऊंगा। तो कल देर रात भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपने ट्विटर अकाउंट से operation ajay की घोषणा की। उन्होंने कहा कि भारत सरकार operation ajay लॉन्च कर रही है। और यह operation ajay क्या है कि हम सभी जानते हैं कि इस समय इजराइल में एक बहुत भयंकर युद्ध चल रहा है, इजराइल और हमास के बीच, और जैसे कि संभावनाएं लग रही हैं कि यह युद्ध जो है यह आने वाले समय में और गंभीर होने वाला है। इजराइल भी आक्रमण कर रहा है, हमास भी आक्रमण कर रहा है और अब इसमें लेबनान भी आक्रमण करने लगा है। लेबनान के जो हिजबुल्लाह समूह है उत्तर की ओर से, वो भी इजराइल पर आक्रमण करने लगे हैं। तो इस बात की पर्याप्त संभावना है कि इजराइल जो देश है वो काफी बड़े एक हमले के बीच में आ गया है और निश्चित तौर पे यह हमला और कई दिन चलने वाला है और कुछ समय चलने वाला है। तो इसमें operation ajay का जो तात्पर्य है वो है कि इजराइल में जो फंसे हुए भारतीय हैं उनको रेस्क्यू करना, यानी कि वहां पर जो भी भारतीय या तो पर्यटक थे या फिर वहां रहते थे, किसी काम से गए हुए थे, ऐसे सभी भारतीय जो वहां पर फंस गए हैं उनको बचाकर निकालकर सुरक्षित भारत वापस लाने के लिए भारत सरकार ने जो ऑपरेशन चलाया है उसको नाम दिया गया है operation ajay. ठीक है, तो एक अनुमान के मुताबिक इजराइल में इस समय करीब 18,000 भारतीय हैं। एक अनुमान यह कहता है कि करीब 18,000 भारतीय इजराइल में कुल मिला के हैं, जिनमें से करीब 900 जो हैं वो छात्र हैं, छात्र या छात्राएं हैं जो कि इजराइल के अलग-अलग विश्वविद्यालयों में, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में पढ़ रहे हैं। देखिए, किसी भी देश से रेस्क्यू मिशन की आवश्यकता या फिर इस तरह के बचाव के मिशन की आवश्यकता तब पड़ती है जब वहां से कॉमर्शियल फ्लाइट आनी बंद हो जाए। जैसे अगर मान लीजिए एयर इंडिया या और कोई भी एयरलाइन तेल अवीव से दिल्ली के लिए अपनी नॉर्मल फ्लाइट चला रही होती तो आपको रेस्क्यू मिशन की जरूरत नहीं है, तब जो भी निकलना चाहता है वो उस फ्लाइट को लेकर वापस आ सकता है। लेकिन वहां पे क्या हुआ, जैसे ये कदम तब उठाया गया जब तेल अवीव का जो एयरपोर्ट है उस पर भी हमास ने हमला कर दिया और उसके बाद एयर इंडिया ने दिल्ली से तेल अवीव की, भारत से तेल अवीव जाने वाली यानी कि इजराइल की राजधानी तक जाने वाली जो अपनी डायरेक्ट फ्लाइट है या जो भी फ्लाइटें हैं उन सबको बंद कर दिया है। इनफैक्ट दुनिया के बहुत सारे देशों ने, लगभग सभी देशों ने इजराइल की ओर जाने वाली अपनी सारी उड़ानें बंद कर दी हैं। यानी कि एक कॉमर्शियल तरीके से, एक सामान्य तरीके से किसी भी व्यक्ति के लिए जो वहां पर फंसा हुआ है उसके लिए निकल पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो ऐसे में भारत सरकार का यह संकल्प रहा है हमेशा से कि दुनिया के किसी भी कोने में अगर कोई भी भारतीय फंसा हुआ होगा तो उसकी मदद के लिए भारत सरकार आएगी। यह भारत सरकार का संकल्प रहा है, हमेशा से रहा है। और भारत ने दुनिया में कुछ एकदम जादुई जिनको माना जाता है ऐसे इवैक्यूएशन कराए हैं, ऐसी जगहों से लोगों को निकाला है भारत ने। 1990 का जब हमने इराक से करीब डेढ़ लाख लोगों को निकाला था, इराक के हम इराक के युद्ध के बाद, उस पर फिल्म भी बनी थी, आपको याद होगा, एयरलिफ्ट नाम की। तो इस प्रकार के इवैक्यूएशन जो है भारत सरकारें करती आई हैं। इस वर्ष ही आप, आपको अगर याद होगा तो अप्रैल मई के महीने में सूडान में युद्ध छिड़ा था। आपको याद होगा अप्रैल मई में कहां युद्ध छिड़ा था? सूडान में। और सूडान के युद्ध के समय भारत सरकार ने क्या चलाया था? ऑपरेशन कावेरी। शायद आपको याद हो, ऑपरेशन कावेरी चलाया गया था, जिसके तहत सूडान में जो भारतीय फंसे हुए थे उनको हम निकाल के बाहर लाए थे। तो इसके लिए सरकार कई स्तर पे प्रयास करती है। देखिए, इजराइल में जो लोग हैं उनमें से काफी सारे IT professionals हैं जो कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में काम करते हैं। काफी सारे छात्र छात्राएं हैं, जैसे मैंने आपको बताया, काफी सारे मजदूर हैं, काफी सारे कारीगर हैं और काफी सारे ऐसे ज्यूज भी हैं, ऐसे यहूदी भी हैं जो वास्तविकता में भारतीय मूल के हैं। तो अगर आप भारत में भी देखें तो कोची में, मुंबई में, कलकत्ता में ज्यूज के बड़े-बड़े केंद्र हैं, यानी कि ये लोग यहां पैदा हुए और उसके बाद इनके परिवार जो हैं वो वहां माइग्रेट कर गए। तो ये भारतीय मूल के यहूदी लोग हैं जो अब इजराइल में रहते हैं। तो अगर इन लोगों को भी इस सुविधा की आवश्यकता है, ये लोग भी अपने मूल देश भारत वापस आना चाहते हैं इस युद्ध के कारण, इस समस्या के कारण, तो भारत सरकार उनको भी बचाकर लाएगी। भारत का इस तरह का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि जब भी कभी अंतर्राष्ट्रीय समस्या आती है, अंतर्राष्ट्रीय संकट आता है, भारत न सिर्फ अपने देश के नागरिकों को बचाता है, बल्कि अगर कोई आस पड़ोस के देश के नागरिकों को, यहां तक कि भारत ने कई बार संकटों में पाकिस्तान के नागरिकों को भी बचाया है और पाकिस्तान के छात्रों को भी हम रेस्क्यू करके अपने घर वापस लाए हैं। ऐसा एक ट्रैक रिकॉर्ड हमारा रहा है। तो इसके लिए भारत ने तेल अवीव में अपना जो भारत का उच्चायोग है वहां पर एक हॉटलाइन स्थापित की है जो 24 घंटे काम करेगी। दिल्ली में एक, एक हॉटलाइन स्थापित की गई है और जो भारतीय मूल के लोग वहां रहते हैं जिनको इस रेस्क्यू की आवश्यकता है उनकी सूची बना ली गई है और एक-एक करके उनको प्लेन के जरिए, हवाई जहाज के जरिए वापस लाने की प्रक्रिया आज से यानी कि गुरुवार से शुरू हो रही है।
तो आज गुरुवार की पहली फ्लाइट में जो लोग आएंगे उनकी सूची बना दी गई है, उन सबको सूचित कर दिया गया है कि आपकी फ्लाइट आज जाएगी, आप कृपया समय पर तैयार रहें। और आने वाले आ, आने वाली जो फ्लाइट्स हैं उनके लिए भी सूची बनाई जा रही है और उन सबको सूचित किया जा रहा है कि आपको किस किस दिन इजराइल से निकाला जाएगा और सुरक्षित भारत लेकर जाया जाएगा। ठीक है, तो ये जो है ये एक प्रक्रिया भारत इसको चला रहा है और हम सभी जानते हैं कि भारत का इस प्रकार का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि भारत कभी भी अपने नागरिकों को पीछे छोड़कर नहीं आता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, अफगानिस्तान में जब युद्ध हुआ था तो अफगानिस्तान के बाद वहां पर जो भारतीय फंसे हुए थे, वो क्षमा कीजिएगा, उनको निकाल के लाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया था 2000, जब अफगानिस्तान में तालिबान का शासन आ गया था 2021 के बाद, जब वहां पे वहां पे एक शासन तालिबान का आ गया था अमेरिका के जाने के बाद, तो जिस तरह से वहां से लोगों को निकाला गया था उसको ऑपरेशन देवी शक्ति का नाम लिया गया दिया गया था। कोविड के समय में भी भारत ने अलग अलग जगहों पे फंसे भारतीय नागरिकों को बचाने के लिए ऑपरेशन वंदे भारत और तो दो तरह के ऑपरेशन चलाए थे। एक ऑपरेशन वंदे भारत था जिसके तहत दुनिया में कहीं अगर भारतीय नागरिक फंस गए थे लॉकडाउन इत्यादि में तो उनको भारत वापस लाया गया था। और इसके अलावा ऑपरेशन समुद्र सेतु ये भी जो है कोविड के समय में ही चलाया गया था। दुनिया भर में जहां भारतीय नागरिक फंसे हुए हैं उनको भारत वापस लाने के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु भी चलाया गया था। ठीक है, इसके अलावा यमन में जब युद्ध हुआ था तब ऑपरेशन राहत चलाया गया था। ठीक है, तो ये अफगानिस्तान के लिए था, ये कोविड के समय था, और ये जो है ऑपरेशन राहत जो है वो यमन में था। ये आप कुछ नाम याद रख लें कि कौन से देश के लिए कौन सा वाला व्यवस्था थी, ये आप याद रखें। 2006 में जब इजराइल और लेबनान के बीच वॉर हुआ था, जो आपको मैंने कल पढ़ाया था, तब सरकार ने ऑपरेशन सुकून चलाया था। तो इस तरह के बहुत सारे ऑपरेशंस जो हैं भारत सरकार चलाती है, जिसमें विशेष विमान भेजे जाते हैं। कई बार सिविलियन विमान होते हैं, कई बार भारतीय वायुसेना के विमान होते हैं, लेकिन उनके जरिए हम अपने नागरिकों को बचाकर सुरक्षित भारत लेकर आते हैं। तो अब जो है इजराइल और हमास के इस संकट में भारत सरकार ने अब operation ajay लॉन्च किया है और मिशन एकदम सिंपल है, एकदम स्पष्ट है कि ये जो 18,000 लोग हमारे इजराइल में कहीं अलग-अलग जगहों पर फंसे हुए हैं, उन सभी को हमको सुरक्षित भारत लेकर आना है। तो इस ऑपरेशन की शुरुआत हो गई है और मुझे इस बात में कोई शक नहीं है कि ये सभी 18,000 लोग जो है सुरक्षित तौर पे भारत आने में सफल रहेंगे। ठीक है, चलिए एक बार आपको मैं बता दूं कि भाई हमारा P2I course जो है वो 10 तारीख से शुरू हो चुका है, आ, लेकिन उसमें एडमिशन की लास्ट डेट जो है वो 15 तारीख है। एडमिशन की लास्ट डेट 15 है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप 15 तक इंतजार करें, क्योंकि क्लासेस शुरू हो चुकी हैं 10 तारीख से। अभी इंट्रोडक्शन क्लासेस होती हैं 3-4, लेकिन वो इंपॉर्टेंट होती हैं, उनको मिस मत कीजिएगा। तो अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट या ऐप पर आप एजे लाइव कोड लगाइए और सिल्वर कोर्स जो है वो 2024 के लिए है।
गोल्ड जो है वो 2025 के लिए है, प्लैटिनम जो है वो 2026 के लिए है। सिल्वर का प्राइस है तेईस नौ सौ निन्यानवे, गोल्ड का प्राइस है छब्बीस नौ सौ निन्यानवे और प्लैटिनम का प्राइस है उनतीस नौ सौ निन्यानवे। याद रखिए ये सारे कोर्स जो हैं ये P2I हैं, प्रारंभिक से मुख्य परीक्षा तक आपको निरंतर परीक्षा के हर चरण की निरंतर तैयारी कराएंगे। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि अगर आपने 2024 के लिए सिल्वर में एनरोल किया लेकिन आपको लगता है कि 24 के लिए आपके पास समय नहीं है, तो आप बाद के स्तर पे भी केवल तीन हजार रुपए एक्स्ट्रा देके अपने पैकेज को गोल्ड में अपग्रेड करा सकते हैं और एक वर्ष की एक्स्ट्रा क्लासेस आप ले सकते हैं। तो अगर आप इससे, और ऐसे ही आप गोल्ड से प्लैटिनम के लिए भी कर सकते हैं। तो अगर आप अब तक इससे जुड़े नहीं हैं तो StudyIQ IAS की वेबसाइट या ऐप पर जाके आप एजे लाइव कोड लगा के इस कोर्स को खरीदें, क्योंकि ये जो न्यूनतम प्राइसेस हैं ये आपको एजे लाइव कोड के बाद ही मिलेंगे। ठीक है, तो बिल्कुल देर मत कीजिए, हमारे कोर्सेज से तुरंत जुड़िए। इस सत्र से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.